नमस्कार, कार्यक्रम आजकल में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ दीपा सिंह। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं देश की आजादी की लड़ाई में जनजातीय नायकों के योगदान की कहानी। पंद्रह नवंबर जनजातीय गौरव दिवस पर हम अपने जनजातीय नायकों का कृतज्ञ स्मरण करते हैं। ये स्मरण हमें हमारी स्वतंत्रता के पीछे के त्याग, बलिदान और शौर्य गाथाओं से तो परिचित करवाएगा ही, बल्कि स्वतंत्रता को अक्षुण्ण रखने के लिए हर कीमत पर भी प्रेरित करता है। यहाँ प्रस्तुत है देश और प्रदेश के कुछ चुनिंदा जनजातीय नायकों के संघर्ष और बलिदान की संक्षिप्त गाथाएँ। सबसे पहले बात भगवान बिरसा मुंडा की। मुंडा क्रांति के नेतृत्वकर्ता और जन समुदाय द्वारा बिरसा मुंडा के रूप में पूजे जाने वाले बिरसा मुंडा का जन्म नवंबर 1875 में हुआ था। एक अक्टूबर अठारह सौ चौरानबे को उनके नेतृत्व में मुंडाओं ने अंग्रेजों से लगान माफी के लिए आंदोलन किया। वर्ष अठारह सौ पंचानबे में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और हजारीबाग केंद्रीय कारागार में दो साल के कारावास की सजा दी गई। कारावास से मुक्त होने के बाद उन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध सशस्त्र क्रांति का आह्वान किया, जो मार्च 1900 में उनकी गिरफ्तारी तक सतत रूप से चलता रहा। कारावास में दी गई यातनाओं और उत्पीड़न के कारण जून 1900 को रांची के कारावास में भगवान बिरसा की जीवन यात्रा समाप्त हुई। अब हम बात करेंगे कित्तूर की रानी चेनम्मा के विश्वस्त सेनापति रायन्ना की। उन्होंने ब्रिटिश ईस्ट INDIA कंपनी के विरुद्ध आजीवन संघर्ष किया। राजा मल्ला सरजा और रानी चेनम्मा के गोद लिए हुए पुत्र शिवलिंगप्पा को कित्तूर के सिंहासन पर वैध अधिकार दिलाने के लिए इन्होंने कंपनी के विरुद्ध सशस्त्र संघर्ष किया। छापेमार युद्ध शैली का प्रयोग कर इन्होंने बड़े पैमाने पर ब्रिटिश शक्ति को क्षति पहुंचाई। अंततः इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और 26 जनवरी 1831 को मृत्युदंड दे दिया गया। अब हम बात करेंगे सिद्धो संथाल की। सिद्धो मुर्मू का जन्म भोगनाडीह गाँव में एक संथाल परिवार में 1815 ईस्वी में हुआ था। ब्रिटिश शासन का अत्याचारी रूप इस क्षेत्र में भी देखने को मिल रहा था, जिसके परिणाम स्वरूप ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध जून 1855 में सिद्धो के नेतृत्व में एक विद्रोह की शुरुआत हुई, जिसे संथाल विद्रोह या हुल आंदोलन के नाम से जाना जाता है। संथालों ने आक्रामक ब्रिटिश सत्ता, जो तोप, बंदूकों और बड़ी मात्रा में गोला बारूद से सुसज्जित थी, का सामना अपने परंपरागत तीर कमान जैसे हथियारों से किया। सिद्धो ने वीरता पूर्वक युद्ध किया, परंतु पकड़ लिए गए और इन्हें अगस्त 1855 में पंचकटिया नामक स्थान पर फांसी दे दी गई।
और अब बात कान्हू संथाल की। कान्हू संथाल का जन्म वर्ष 1820 में आज के झारखंड राज्य के भोगनाडीह गांव में हुआ। ये सिद्धो संथाल के छोटे भाई और संथाल विद्रोह के सह नेतृत्वकर्ता थे। कान्हू ने जून 1855 के भीषण संग्राम में अंग्रेजों का डटकर मुकाबला किया और इनके दो छोटे भाइयों चांद और भैरव ने पूर्ण सामर्थ्य के साथ इनका साथ दिया और आखिर में इन्हें भोगनाडीह में ही फांसी पर चढ़ा दिया गया। अब हम बात करेंगे बाबा तिलका मांझी की। संथाल विद्रोह भारत में अंग्रेजों के विरुद्ध जनजातियों द्वारा प्रतिकार के सर्वप्रथम उदाहरणों में से एक है और इसके नायक थे बाबा तिलका मांझी। भयंकर अकाल और उस पर ब्रिटिश शोषणकारी राजस्व नीतियों के विरुद्ध तिलका मांझी ने शस्त्र उठाए और अत्याचारी कर प्रशासक अगस्टस क्लीवलैंड को मार गिराया। ब्रिटिश शक्ति का सामना संसाधनहीन तिलका मांझी और उनके साथी अधिक समय तक न कर सके। अत्यंत क्रूर प्रताड़नाओं के द्वारा फरवरी 1775 में उनकी लीला समाप्त हुई। और अब हम बात करेंगे अल्लूरी याचाराम राज की। वर्ष 1922 के महान रम्या संघर्ष के महानायक अल्लूरी सीताराम राजू ने तत्कालीन मद्रास प्रेसिडेंसी के पूर्व गोदावरी और विशाखापट्टनम क्षेत्रों में ब्रिटिश सरकार को कड़ी चुनौती दी। मद्रास के अठारह के अत्याचारी जंगल कानूनों ने स्थानीय निवासियों की कृषि पर प्रतिबंध आरोपित किए थे, जिससे इनका अस्तित्व संकट में आ गया था। अल्लूरी सीताराम राजू ने छापामार शैली द्वारा अंग्रेजों को अनेक अवसर पर पराजित किया। अंततः मई 1924 में इन्हें अंग्रेजों द्वारा गिरफ्तार कर निर्ममतापूर्ण ढंग से इनकी हत्या कर दी गई। और अब हम आखिर में बात करेंगे गुंडाधुर की। बस्तर के एक छोटे से गांव में पले बढ़े गुंडाधुर ऐसे महान क्रांतिकारी थे जिन्होंने एक लंबे समय तक अंग्रेजों के दांत खट्टे किए। बस्तर के नेतानार में रहने वाले गुंडाधुर को उस समय बागाधुरवा के नाम से भी जाना जाता था। वर्ष 1910 में गुंडाधुर के नेतृत्व में एक छोटे से गांव से शुरू होने वाले इस विद्रोह ने बस्तर के महान भूमकाल के चरम को प्रदर्शित किया, जिससे अंग्रेजों की स्थिति यहां डामाडोल हो गई। गुंडाधुर को आज भी लोक कथाओं और गीतों के द्वारा एक अमर नायक के रूप में याद किया जाता है। कार्यक्रम आजकल में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।